Hello everyone, myself Hemant Tumre स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Magnet Brains पे सर, जो प्रोवाइड करता है क्वालिटी कंटेंट फुल कोर्स के साथ सर, जो CBSE ने आपको अलॉट किया हुआ है। और जो चीज छोड़ दी गई है, जो चीज डिलीट हो गई है, वो भी मिलने वाली है सर यहाँ पे। बिल्कुल याद रखिए सर, Magnet Brains पे सब कुछ मिलने वाला है और मैं आपको सब कुछ पढ़ाने वाला हूं। सर जी कहानी कहां तक छोड़ी थी? सर जी class 11th की Chemistry चल रही थी, structure of atom चल रहा था, बोर्स भाई को रास्ते में छोड़ आए थे, बोर्स भाई को रास्ते में छोड़ आए थे, उनके मॉडल को खारिज कर दिया गया था। सर काम गलत नहीं था भाई का, काम बहुत तगड़े किए थे भाई ने, लेकिन क्या करें सर, कुछ खामियां निकल के आ गई, कुछ लिमिटेशंस आ गए, और वो लिमिटेशंस ये आ गए कि सर जी हाइड्रोजन पे तो एप्लीकेबल हो रहा है लेकिन बाकियों पे नहीं हो रहा है, क्या करूं? दूसरी बात, हाइड्रोजन पे भी कुछ कुछ दिक्कतें देखने को मिल गई, बहुत सारे इफेक्ट्स को नहीं बता पाए, तो उस मॉडल को भी हमें खारिज करना पड़ा। मतलब थॉम्सन आया गया, रदरफोर्ड आया गया, बोर्स आया गया, अब कौन सर, अब कौन है जो आने वाला है? तीन तीन मॉडल बेकार हो गए सर। कोई है दुनिया में जो हमें कोई सही मॉडल बता पाए? तो सर है, और वो मॉडल आपके सामने होता है सर quantum mechanical model, अभी तक का सबसे सक्सेसफुल मॉडल, सबसे सक्सेसफुल मॉडल कि सर एटम के अंदर एटम का स्ट्रक्चर ये होना चाहिए, ये बताता है कौन? Quantum mechanical model. Sir सबसे सक्सेसफुल मॉडल अगर मैं आज बोलूं तो सर यही है। और आज मैं इसी पे बात करूंगा कि सर इसके अंदर क्या-क्या देखेंगे। आज इस मॉडल को स्टार्ट करेंगे नहीं, लेकिन इसको किस तरीके से पढ़ना और क्या-क्या पढ़ना है इसके अंदर, वो अपन देखने वाले हैं। ठीक है, बिल्कुल कोई दिक्कत की बात तो नहीं है। तो चलिए देखते हैं सर क्या है। सर सबसे ज्यादा अगर किसी मॉडल को अगर एक्सेप्ट किया गया है तो सर वो यही है, widely accepted model of atom. कौन है सर जी? Quantum mechanical model. अगर आपको पता हो तो भैया सबसे पहले हम थॉम्सन को लेके आए थे, थॉम्सन के मॉडल को दिक्कत आ गई, भगा दिया वाटरमेलन। फिर रदरफोर्ड आए थे, रदरफोर्ड ने इनको भगाया, रदरफोर्ड की बारी आई, रदरफोर्ड का भी डिस्कार्ड कर दिया। फिर अब, अब हमारे पास आया था सबसे बढ़िया मॉडल जिसपे बहुत काम हुआ था और भाई ने काम भी बहुत किया था, लेकिन ना चाहते हुए भी उसके मॉडल को हमें क्या करना पड़ा, डिस्कार्ड करना पड़ा। और अब हम चौथे मॉडल पे आए हैं जो सबसे बढ़िया मॉडल था, सबसे तगड़ा मॉडल था, जिसका नाम है quantum mechanical model. Fourth number का मॉडल सर, सर बहुत सारी बातें इसमें आपको देखनी पड़ेगी, बहुत सारी नई नई चीजें आपको देखनी पड़ेगी, लेकिन सर इसको लाने वाले साइंटिस्ट का जो नाम था, जिनने इसको डेवलप किया था, उसका नाम था इरविन स्ट्रॉडिंजर। क्या था? इरविन स्ट्रॉडिंजर। इनने इस मॉडल को प्रपोज किया था, इन्हीं ने इसको बताया था। लेकिन सर इनने इसको बेस्ड ऑन क्वांटम मैकेनिक्स। अब ये क्वांटम मैकेनिक्स क्या है, ये क्या बात कहना चाह रहे हो, तो सर समझिए जरा। आपकी जो फिजिक्स है ना बेटा, आपकी फिजिक्स दो पार्ट में डिवाइड है। आपकी फिजिक्स दो पार्ट में डिवाइड है। है सर फिजिक्स दो पार्ट में क्या है, हम तो एक ही पार्ट पढ़ते हैं अभी। बढ़िया काइनामेटिक्स चल रहा है हमारा, काइनामेटिक्स के बाद हमने लॉज ऑफ मोशन देख लिया, लॉज ऑफ मोशन के बाद हमने थोड़ा सा प्रोजेक्टाइल वगैरह <coughs> ये सब भी पढ़ लिया सब कुछ। हमने कहा ठीक है सर, सर फिजिक्स में दो पार्ट होते हैं। अरे मैंने कहा देख तो लो रे, अभी समझ जाओगे तुम। फिजिक्स में दो पार्ट होते हैं, एक होता है क्लासिकल फिजिक्स, क्या होता है सर एक क्लासिकल फिजिक्स, और एक आपकी होती है भैया मॉडर्न फिजिक्स। क्या होती है सर? Modern physics. सर ये कौन सी फिजिक्स है, और इसी पे मुझे बात करनी है, इसी को क्वांटम फिजिक्स भी कहते हैं। क्या कहते हैं? क्वांटम फिजिक्स, और इसी को क्वांटम मैकेनिक्स भी कहते हैं। अच्छा एवेंजर्स देखे हो, क्वांटम मैकेनिक्स भी कहते हैं। एवेंजर्स देखो, एवेंजर्स, एवेंजर्स है ना, एवेंजर्स में अगर याद हो तो आपका जो लास्ट पार्ट है एंड गेम, एंड गेम में वो था ना अपना वो एंटमैन, वो आया था, उसने कहा था सर क्वांटम फिजिक्स के बारे में जानते हो, उसी ने बताया था सर कि वहां पर टाइम बहुत स्लो हो जाता है, छोटे होके जाना पड़ता है। याद है वो लास्ट में गए थे, सबने ऐसे बटन दबाई थी और सब कूद गए थे अंदर, कूदे थे कि नहीं कूदे थे? तो वो क्वांटम फिजिक्स की बात जो उसने करी थी वो सर सही बात करी थी। अच्छा सर क्वांटम फिजिक्स फर्क क्या है सर? सर फर्क क्या है क्लासिकल फिजिक्स और मॉडर्न फिजिक्स में? तो अब मैंने सुनो सर, आपने काइनामेटिक्स पढ़ा, आपने लॉज ऑफ मोशन पढ़े, आपने तीनों इक्वेशन लगाई, आपने आइंस्टीन की बात करी, आपने न्यूटन की बात करी, आपने दुनिया जहां की बात करी, नाइन टेंथ में भी फिजिक्स पढ़ी, ग्रेविटेशन पढ़ा, जो पढ़ा सब पढ़ा। सर हर केस में आप देखते थे एक बॉडी है जो रेस्ट में, एक बॉल है फेंक के मारा, बढ़िया प्रोजेक्टाइल देखने को मिला है, कितने एक्सेलरेशन से बॉल फेंक के मारी गई होगी, कितने उससे वो मैन दौड़ लगा रहा होगा, कार आपकी कितनी फास्ट चल रही होगी, कार का एक्सेलरेशन निकालो, कार की वेलोसिटी निकालो, कार की ग्रेविटी क्या होगी भैया, कार पे कितनी ग्रेविटी एक्ट कर रही होगी, कार को इधर लटका दिया जाए अब उस पर क्या फोर्स लग रहा होगा, भैया पुली के अक्रॉस दो दो ब्लॉक को टांग दिया था, अब वो ब्लॉक ऊपर नीचे हो रहे थे, भैया कौन से फोर्स से वो नीचे जा रहा होगा, कौन से फोर्स से ऊपर जा रहा होगा। सर आपने इसमें जो भी बातें करी वो बॉल की बात करी, वो पत्थर की बात करी, वो आपने पर्सन की बात करी, आपने कार की बात करी, आपने ब्लॉक की बात करी, मतलब आपने ऐसे मटेरियल की बात करी जो दिख रहे हैं, जिनका मास सिग्निफिकेंट है, जो देख पा रहे हैं, ठीक है। उन सब पे जो भी फॉर्मुलेस लग रहे हैं वो किसके फॉर्मुलेस लग रहे हैं? क्लासिकल फिजिक्स के। किसके? क्लासिकल फिजिक्स के। लेकिन कभी आपने इस पे बात करी सर एक इलेक्ट्रॉन को फेंक के मारूंगा तो क्या प्रोजेक्टाइल दिखाएगा? क्या एक इलेक्ट्रॉन पे ग्रेविटी लग रही है? क्या एक इलेक्ट्रॉन पे कितना फोर्स लगाऊंगा कि उसकी वेलोसिटी या एक्सेलरेशन में चेंजेस आ जाएगा? कभी बात करी इलेक्ट्रॉन की? सर प्रोटॉन को ऊपर से फेंकूंगा तो कितनी तेजी से नीचे आएगा बता सकते हो क्या? तो कभी बात हुई? कभी इस क्लासिकल फिजिक्स के अंदर आपके इलेक्ट्रॉन की बात हुई क्या? कभी प्रोटॉन की बात हुई क्या? हुई? बताओ ना, हुई क्या? नहीं हुई सर, क्योंकि सर इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन जो हैं बहुत छोटे छोटे पार्टिकल, इतने छोटे सर बात ही छोड़ दो। सर पूरी की पूरी क्लासिकल फिजिक्स जो है वो मैक्रो पार्टिकल्स के ऊपर डिपेंड करती है। मैक्रो बोले तो बड़े बड़े पार्टिकल्स पे, किस पे? बड़े पार्टिकल्स पे पूरा का पूरा डिपेंडेंसी होती है। किसकी? मैक्रो पार्टिकल्स पे। किसकी? Classical physics. लेकिन जब मैं बात करता हूं सर मॉडर्न फिजिक्स या फिर क्वांटम फिजिक्स या फिर क्वांटम मैकेनिक्स, ये पूरी डिस्कस करती है सर छोटे से छोटे माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स पे। किस पे सर? माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल, जैसे कि इलेक्ट्रॉन, जैसे कि प्रोटॉन, जैसे कि न्यूट्रॉन, जैसे कि एटम। इनके बारे में इनके लॉज अलग है। आप इलेक्ट्रॉन के ऊपर न्यूटन का फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन नहीं लगा सकते, आप प्रोटॉन के ऊपर फ्रिक्शन नहीं लगा सकते, आप प्रोटॉन के ऊपर प्रोजेक्टाइल नहीं लगा सकते, इलेक्ट्रॉन के ऊपर प्रोजेक्टाइल नहीं लगा सकते। Newton's law of motion, every action there is equal and opposite reaction, आप प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन पे नहीं लगा सकते। सर जी उन माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स पे आपकी क्लासिकल फिजिक्स हो जाती है फेल। तब क्या करें सर, कुछ तो लाना पड़ेगा। तो एक नई फिजिक्स लेके आए हम लोग, नई कुछ ना कुछ रचना करनी पड़ी, क्योंकि सर करना तो पड़ेगा। उनके बारे में अगर पढ़ना है तो इरविन श्रोडिंगर ने बोला सर कुछ तो करना पड़ेगा, मैं नहीं जानता। इसीलिए एक नई फिजिक्स की नींव रखी गई और एक नई फिजिक्स के माध्यम से हम लेके आए जिसको नाम देते हैं मॉडर्न फिजिक्स, क्वांटम फिजिक्स और क्वांटम मैकेनिक्स। इस पे पूरा बेस्ड है आपका quantum mechanical model सर, इसी पे बेस्ड है। मतलब मैं आपको बोलूं ना <coughs> तो Chemistry कम फिजिक्स की बात ही करूंगा। अरे सर इस चैप्टर में वही तो बात करी है मैंने, मैंने पूरी फिजिक्स की बात तो करी है, आप बताइए। और इस मॉडल से पहले तक मैंने क्लासिकल फिजिक्स की बात करी थी, बस करी थी कि नहीं करी थी? कब करी सर क्लासिकल फिजिक्स की? अरे करी थी, बोल्स ने एंगुलर मोमेंटम निकाला था, M V R equals to N H upon two pi. Sir angular momentum classical physics का टर्म है, क्लासिकल फिजिक्स से आता है। रोटेशनल करके एक चैप्टर आएगा इलेवेंथ में, आप देखेंगे वहां पर एंगुलर मोमेंटम निकाला जाता है। तो सर पूरा का पूरा बोर्स थ्योरी जो थी वो क्लासिकल फिजिक्स पे थी, लेकिन इरविन श्रोडिंगर ने कहा सर मैं मॉडल तो दे दूंगा लेकिन मेरे को एक नई फिजिक्स चाहिए। देखो भाई ने मांग कैसी रखी, मॉडर्न फिजिक्स चाहिए, नई फिजिक्स चाहिए, तभी मैं काम कर पाऊंगा, नहीं तो काम नहीं कर पाऊंगा। तो उनने एक नई फिजिक्स की मांग रखी और उसकी रचयिता हुई। और हमने देखा मॉडर्न फिजिक्स, क्वांटम फिजिक्स और क्वांटम मैकेनिक्स, इसके अंदर हम जो पढ़ते हैं सर जी माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स, माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स। मतलब पूरी क्वांटम फिजिक्स के अंदर, पूरी मॉडर्न फिजिक्स के अंदर और पूरी क्वांटम मैकेनिक्स के अंदर हम जो पार्टिकल्स को लेने वाले हैं वो कौन से को लेने वाले हैं? Microscopic particle. Sir electron, sir proton, sir neutron, इनके ऊपर कौन से फंडे लगेंगे फिजिक्स के, वो इसके अंदर निर्धारित है। तो सर तब जाके हम एक मॉडल तैयार करेंगे और जिसका नाम है क्वांटम मैकेनिक्स मॉडल। ये स्कॉट ने बोल दिया था किसको भैया? मार्केट में। हम का चाहिए नई फिजिक्स, और कौन सी फिजिक्स? मॉडर्न फिजिक्स। और यहां से फिर कहानी हो चुकी थी चालू। अब सर बढ़िया मॉडल वॉडल तैयार होने लगा, कुछ ना कुछ चीजें आने लगी, लेकिन उससे पहले भी एक दो चीजों पे और बात करनी जरूरी थी। जैसे मैंने बोला ना, आज मैं आपको बताने आया कि क्वांटम मैकेनिक्स मॉडल चालू कैसे हुआ, क्या चीजें लगी, लेकिन उससे पहले दो तीन चीजों पे बात होनी थी। ठीक है, तो एक बार इसका तो स्क्रीनशॉट की कोई जरूरत नहीं है। चलिए, तो लेना चाहो तो फिर भी ले लो एक, कि क्वांटम फिजिक्स की जरूरत पड़ गई। ठीक है, अब इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात सर, दो सबसे इंपॉर्टेंट लोग आए थे जिनका नाम था डी ब्रॉगली और एक सेकंड आया था अपना अनसर्टेन हाइजेनबर्ग। हाइजेनबर्ग करके एक साइंटिस्ट थे, उनने एक प्रिंसिपल दिया था जिसका नाम था अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल। ये दो लोगों ने सर बहुत बढ़िया काम किया था। इसके बाद मॉडल चालू हुआ। अब जैसे आपने पढ़ा है लाइट, लाइट के बारे में पढ़ा है ना, लाइट के पास दो बिहेवियर थे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के पास, सर वेव तो था ही, पार्टिकल नेचर भी दे दिया था, कंचे वाला दिया था कि नहीं दिया था। अब डी ब्रॉगली गुस्सा हो गए, घर से चले गए, कहते सर आपने लाइट को दोनों बिहेवियर दे दिए, वेव फॉर्म में भी लाइट चलती है और साथ ही साथ कंचे के फॉर्म में, पार्टिकल के फॉर्म में भी लाइट चलती है। लेकिन डी ब्रॉगली लड़ गए, कहते हैं सर तो फिर आप ये भी मानिए कि जो पार्टिकल होता है, कौन होता है? पार्टिकल होता है, उसके पास भी दोनों बिहेवियर होते हैं। मैंने कहा कौन कौन से? उनने कहा भैया उसके पास पार्टिकल नेचर तो होता ही होता है, साथ ही साथ उसके पास वेव नेचर भी होता है। कौन सा नेचर होता है? Wave nature. मैंने कहा बहुत बढ़िया सर, मतलब जो पार्टिकल्स है उसके पास पार्टिकल नेचर तो होगा ही, साथ ही साथ वेव नेचर होगा। अब वो गुस्सा हो गए भाई, मानना पड़ेगी बात। तो फिर किसी ने बोला सर मैं ऐसे आपकी बात नहीं मान सकता, आप मुझे कुछ एविडेंस दो, कुछ ठोस सबूत दो कि भैया पार्टिकल के पास वेव नेचर होता है तब मैं मानूंगा। उनने कहा जी बिल्कुल दूंगा, और उनने एक फॉर्मूला वगैरह ड्राइव किया, वेवलेंथ वगैरह निकाला मोमेंटम के साथ, प्लैंक्स की थ्योरी के साथ कनेक्टिविटी दिखा के, और वहां से ये जस्टिफाई हुआ कि जो पार्टिकल्स होते हैं उनके पास भी वेव नेचर होता है। तो मैंने कहा यार सर डाउट है, मैंने आज तक एक बॉल को उठा के फेंका है, कभी भी बॉल ऐसे ऐसे तो गई नहीं, सीधे सीधे चली जाती है। तो उनने कहा भाई साहब होल्ड ऑन, डी ब्रॉगली भाई मुझसे कहते रुको एक मिनट। मैंने कहा ठीक है हाँ बताओ। कहते हैं सर अभी आपको थोड़ी देर पहले ही समझाया, आप भूल गए। मैंने कहा क्या समझाया? तो उनने बोला सर मैंने बात करी है माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल की, मैं ये थोड़ी कह रहा हूं कि गेंद के पास वो वेव नेचर होगा।
गेंद के पास वेव नेचर होगा। तो मैंने कहा गेंद के पास नहीं होता। कहता होता तो है, होता तो हर पार्टिकल के पास वेव नेचर है, लेकिन दिखता नहीं है। मैंने कहा यार दिखता नहीं है तो फिर हम क्या करें? तो कहता सर देखने वाली चीजों को आप नहीं देख पाओगे। मैंने कहा कहना क्या चाह रहे हो? कहता है कुछ पार्टिकल के पास वेव नेचर होता है लेकिन उसको आप नहीं देख पाओगे। मैंने कहा जैसे कि? कहता है इलेक्ट्रॉन। मैंने कहा अरे तेरी तो, मैंने कहा मुझे ही घेर रहे हैं। कहते हैं इलेक्ट्रॉन चलता है ऐसे ऐसे, लेकिन इलेक्ट्रॉन को आप नहीं देख पाओगे, और गेंद को आप देख पा रहे हो, बॉल को, उसका वेव नेचर आप नहीं देख पाओगे। तो मैंने कहा ठीक है, कुछ है मैथमेटिकल एविडेंस? उन्होंने कहा है। उन्होंने एक फॉर्मूला ड्राइव किया था और उससे अपन निकाल सकते हैं सर वेव की क्या होती है, बहुत छोटी वेवलेंथ होती है, तो वेव आपको ऊपर नीचे अप एंड डाउन करती हुई दिखती नहीं है। तो हमने कहा ठीक है चलो आपकी बात मान लेते हैं, और जब डी ब्रॉगली पे आएंगे तो अपन उसको और अच्छे से समझेंगे, और वाकई में ये बात सही थी। तो सर वो ये explain the concept of dual behaviour of matter, यही था डी ब्रॉगली ने जो दिया। फिर हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल आई, ये वाले, इनने भी अपना एक रूल दिया। इनने कहा सर <clears throat> कभी किसी भी माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल की <coughs> मोमेंटम और पोजीशन दोनों को एक्यूरेटली निकालना पॉसिबल नहीं है। एक माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल की अगर आप मोमेंटम निकाल रहे हो और साथ ही साथ उसकी पोजीशन निकाल रहे हो तो उसमें पक्का आपको कुछ ना कुछ एरर मिलेगा, कुछ ना कुछ अनसर्टेनिटी मिलेगी। और वो बात भी बिल्कुल सही थी, और वो अनसर्टेनिटी कितनी मिली वो भी मैं आपको बताऊंगा जब मैं आपको पढ़ाऊंगा हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल। तो ये दो बहुत इंपॉर्टेंट तत्व हैं। और इसके बाद मान लो आज की वीडियो के बाद आपको पहले मिलेगा डी ब्रॉगली और उसके बाद मिलेगा आपको हाइजेनबर्ग। क्या मिलेगा? हाइजेनबर्ग। ये मेन फीचर थे किसके? क्वांटम मैकेनिक्स मॉडल के, दोनों के दोनों, एक डी ब्रॉगली साहब और एक हाइजेनबर्ग साहब, दोनों बहुत तगड़े आदमी थे। इनने आप मानेंगे नहीं मॉडल को एक अलग ही ऊंचाई पे देखा था। और उसके बाद स्कॉडिंडर साहब आएंगे और आपका फाइनल मॉडल लाके दे देंगे और उसके अंदर फिर बहुत सारी बातें भी कर देंगे लाइक quantum numbers वगैरह, जो अपन आगे के समय में देखने वाले हैं। तो आज मैंने आपको ब्रीफली बता दिया कि क्वांटम मैकेनिक्स मॉडल के अंदर अपन क्या देखेंगे, कैसे देखेंगे और किस तरीके से देखने वाले हैं। तो याद रखिए सर, अब अगला वीडियो जो आना है वो डी ब्रॉगली साहब पे आना है और उसके बाद हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल पे आना है। तो दो इंपॉर्टेंट थ्योरीज आपके सामने आने वाली है। तो सर कमर कस लीजिए, चैप्टर भी इस वीक में एंड होने वाला है, तो मजा आने वाला है सर, एक तगड़ा चैप्टर जो कि होने वाला है आप समाप्त। तो first we will study the dual nature of matter and Heisenberg uncertainty principle, then the main features of the quantum mechanics model देखेंगे। तो ये वो पैटर्न है जिसमें अपन को फॉलो होना है। क्लियर है? तो एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए कि कैसे कैसे चीजों को आगे बढ़ना है, फिर उसके बाद मैं वीडियो कंक्लूड करता हूं। जल्दी देखिए।
चलिए, तो यहां तक समझ में आया, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है। तो सर इस तरीके से अपन आगे बढ़ने वाले हैं और फाइनली इस टॉपिक को आगे ले जाएंगे। तो अगले में अपन मिलने वाले हैं सर किससे, डी ब्रॉगली कंसेप्ट से, और उसके अगले में किससे मिलने वाले हैं, हाइजेनबर्ग सर। दोनों पे न्यूमेरिकल आता है और दोनों पे लाइव क्लास में आऊंगा और झमाझम अपन काम करेंगे। तो आज समझ में आया ओवरव्यू जो बनाया मैंने, किस तरीके से ये चीजें आपके सामने आने वाली है। तो सर बस बने रहिए, बैठे रहिए, आपको एक एक चीजें मिलने वाली है और मजा आने वाला है। और मैं आपको कह रहा हूं अगले वीडियोस, कुछ वीडियोस बहुत तगड़े आने वाले हैं, आपकी एकदम सोच के परे हो जाएगा सर मॉडल ऐसा है, एटम ऐसा है, अरे बहुत बढ़िया है सर जी, एटम बहुत ताबड़तोड़ है। चलिए तो सर बात करते हैं जो Magnet Brains आपके लिए बहुत बढ़िया काम करने में लगा हुआ है और हमेशा लगा रहना चाहता है। और आपके लिए एक और खुशखबरी, अद्भुत बैच क्लास 11th और 12th के लिए। सर इसके फीचर्स पे बात करूं मैं तो कंप्लीट CBSE बोर्ड सिलेबस पे काम करेगा ये, ना कुछ ऊपर ना कुछ नीचे। पहले बोर्ड को तगड़ा बनाएंगे फिर आगे चलेंगे। सर डाउट सॉल्विंग सेशंस, कभी भी कोई डाउट नहीं रहना चाहिए। सर अभी भी तो आप लाइव क्लास में आके, बेटा इसके अंदर लिमिटेड बच्चे हैं, एक तरीके से ये मान लो वन ऑन वन बताने वाला हूं सारे डाउट्स। वन शॉट रिवीजन, पढ़ाई तो सभी कर रहे हैं सर, पढ़ाई में क्या कमी हो रही है, सब बढ़िया लगे हुए हैं पढ़ाई लिखाई में, लेकिन सर जो चीज नहीं होती वो है रिवीजन। अगर आप रिवीजन टाइम टू टाइम नहीं करेंगे तो दिक्कत आएगी, इसलिए रिवीजन मस्ट है। फिर सर ई नोट्स, जैसे आप लोग चिल्लाते रहते हो ना सर नोट्स कहां से लें सर, क्या लिखें, कैसे लिखें, क्या नोट्स बनाएं, कैसे बनाएं, सब मैं बताऊंगा, टेंशन बिल्कुल नहीं। Online test and solution, sir पहले ऑनलाइन टेस्ट दीजिए, नेक्स्ट लाइव क्लास में उसके सॉल्यूशन पाइए और अपने आप को चेक करिए सर जी कितने पानी में है, वो वाली बात। उसके बाद माइंड मैप वीडियोस बहुत जरूरी है, एमआईक्यूज, एमआईक्यूज बोले तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, साथ ही साथ एमसीक्यूज। सर एमसीक्यूज पे आजकल बहुत फोकस दे रहे हो क्योंकि सर 70 नंबर का Chemistry का पेपर, उसके 30% एमसीक्यू सर जी इसको लगाना बहुत जरूरी है, तो इसको लगा डाला तो लाइफ झिंगा लाला। CBSE सैंपल पेपर साथ ही साथ सॉल्यूशंस, सर जी इसको करना भी बहुत जरूरी है। और इसी के साथ मैं आपको कराऊंगा इसके अंदर मॉक टेस्ट, 3 घंटे का मॉक टेस्ट सर, इसको बहुत बढ़िया तरीके से करिएगा, ये मेरा फेवरेट है और इसको कर लिया तो आपका काम हो जाएगा। अवेलेबल नाउ सर जी, कौन कौन सी स्ट्रीम पैकेज में सर, साइंस स्ट्रीम में सब कुछ है, पीसीएमबी सर, कॉमर्स और ह्यूमैनिटीज भी पूरा अवेलेबल है सारी स्ट्रीम के साथ। स्ट्रीम्स का मेरे को आता पता ज्यादा नहीं है इसलिए मैं अंदर नहीं घुसूंगा, लेकिन सब चीजें उसमें इंक्लूडेड है कि कौन कौन से सब्जेक्ट है, सारे जितने भी सब्जेक्ट्स होते हैं सब अवेलेबल है। स्पेशल ऑफर है सर 50% ऑफ।
मतलब जो भी इसकी फीस रहेगी वो 50% ऑफ है। साथ ही साथ अगर आप कोड लगाते हैं मैग्नेट 10 तो एडिशनल 10% का और डिस्काउंट है। और इसके बारे में और जानना चाहते हैं कब चालू होगा, कैसे चालू होगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक अवेलेबल है सर जी, जाइए एनरोल करवाइए। और एक नंबर भी है, घंटी बजा दीजिए सर, क्योंकि कहीं देर ना हो जाए। तो ये इस चीज को याद रखिए, इंपॉर्टेंट है सर, कहीं बैच फुल ना हो जाए, तो लगे रहिए, जुड़े रहिए सर और बने रहिए, बहुत मजेदार चीजें हैं। एक बार मैं इसको क्लियर कर देता हूं, एक स्क्रीनशॉट और ले लो और फिर अपन वीडियो को फुल्ली कंक्लूड कर देते हैं। चलिए तो सर यहां तक बात समझ में आई, कोई दिक्कत तो नहीं है, पक्का? चलिए तो अब मिलेंगे सर अगले लेक्चर में, और क्या पढ़ने वाले हैं सर जी, डी ब्रॉगली। उसके अगले में हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल सर, जो कि होगा धमाकेदार, जो कि होगा तड़कता और भड़कता, तो सर बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे उसको, ठीक है। तो याद रखना है, बने रहना है मेरे साथ और Magnet Brains के साथ। और अगर कोई भी दिक्कत हो तो सर प्लीज लिख दीजिए कि सर यहां यहां दिक्कत आ रही है, क्या करा जाए। और अगर सब कुछ बढ़िया चल रहा है तो एक बार लिख दीजिए सर ऑल बेस्ट, ठीक है। और एक बार अटेंडेंस जरूर लगाइएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.